प्रेश कम्सिर के चेर्मेन जस्टिस चंद्रमावली कुमार प्रसाद जी मंत्री परिशत के मेरे साथ ही सिमान वहिंकया नाईडू जी सिमार राजवर्दन सी राठोट प्रेश कांसल के सचीव सिमति पुनम जी प्रेश कांसल के मेंबर सी रविंद्र कुमार जूरी कमिटी के मेंबर सिमार केजी सुरेश और सभी विचार और कलम के धनी भाई और भेनों आज जिन महावान और महान वहाओं का सम्मान हुआ है सथकार हुआ है उन सब को मैं रदे से बढ़ाई देता हूँ और बहुत बहुत शुब कामनाई देता हूँ प्रेस कांसिल पचास वर्ष कुरुन हो रहे हैं लेकिन ये भी सही है कि इसमें बीच में काल खंड ऐसा भी आया था जबकि प्रेस कांसिल को खतम कर गया गया था इसलिए हो सकता है कि इस काल खंड को जोड करके करें तो आपको फिर दो साल के बार दुबारा एक बार प्रचास साल मनाने के बार बैसे उननी सो सोला में शायद ये स्वीडन में इसकी दिशा में काम हुआ लेकिन तब जब उसका नाम था वो था कॉर्ट ऑफ ओनर पर दो प्रेस और बाद में इसका नाम बदलते बदलते प्रेस कांसिल की और चला और शायद दुनिया मैज कर वो प्रेस कांसिल इस नाम से ही परचीत है एक स्वतंत्र व्यवस्ता है और यह व्यवस्ता ज्यादा तर तो इसक्षेत्र की स्वतंत्रता बनाए रखना अभीवक्ति की आजारी को बर्करा रखना और कभी कोई तकलीफ आए तो खुद बैट करकर उसको सुल जाना खुदी इसमें बर्लाव लाते रहना उसी प्रकार से पुराने यूग में इतनी चुनावतिया नहीं थी जितनी शायद इस यूग में है बहुत ही बरिष्ट जो पत्रकारिता से जुड़े हुए लोग हैं उनके पांस सोचने का समय रहता था जब वो अपना रिपोर्ट फाइल करके शाम को घर लोडते थे तब भी दिमाग में रहता था कि मैंने आज रिपोर्ट फाइल की हैं कल चपते आएगी शायद ये शब्द ठीक नहीं रहेगा तो फिर घर जाके वो कोशिश करते थे डेक्स के जो चीफ होंगे उसको कांटेक करना या एडिटर को कांटेक करना अब हमें लिख करके आया था लगें शायद ये शब्द ठीक नहीं लेगा लगता है ये शब्द अच्छा रहेगा उसमाई उसका टेलिफोन कॉम्निकेशन भी नहीं था कभी वो वापीश चले ज शब्ने तक उसके मन पर एक दभाव रहता था चींता रहती थी कि मैं जो रिपोर्ट करके आया हूं या जो मैं निकरके आया हूं कल निकलेगा तो उसके क्या-क्या प्रभाव होगी मेरा शब्द ठीक था कि नहीं था मेरा ये हेड्लाइन में बनाने की कोशिश का उची तक और उसको सुधार के लिए कोशिश भी करता था आज जो लोग हैं उनके पास ये अवसर ही नहीं है इतनी तेज गती से उसको दोड़ना पड़ रहा है खबरों की विश्परधा है उद्योग ग्रूहों की विश्परधा है ऐसे में उसके सामने बड़ा संकट रहता है कि भाई फिर जो बोलने वालों के लिए जो बोल दिया बोल दिया दिखाने वालों के लिए जो दिखा दिया दिखा दिया और छपने वाला छपते तक पहले अब उनको अभी ऑनलाइन मेडिया चलाना पड़ रहा है यानि इतना तेजी से बदलाव आया है इस बदलाव की स्थिति में इस प्रकार के इंस्टिटूशन कैसे इन सब को मदद रूप हो उनकी कठिनाईयों को कैसे दूर करें कि सीनियर लोग बैठ करके नई पीड़ी के लोगों को किस पारकार से उप्योग होना को कोई मेकनियम प्याप हो क्योंकि यह ऐसा ख्षेत्र है उस ख्षेत्र को महात्मा गांधी कहते थे कि अनियंत्रित लेखनी यह बहुत बड़ा संकर्पादा कर सकती है लेकिन महात्मा गांधी यह भी कहते थे कि बहार का नियंत्रन तो तबाही पादा कर देगा और इसलिए बहार के नियंत्रन की कल्पना उस समाज को आगे ले जाने वाली कल्पना हो ही नहीं सकते स्वतंत्रता उसकी अभीव्यक्ति उसकी आजादी उस प्रिंसिपल को पकड़ना लेकिन साथ साथ अनियंत्रित अवस्था हम कितने ही तंदुरस क्यों नहीं हो फिर भी मा कहती है करे भाई कम खाओ या यह मत खाओ कोई मा दुश्वन नहीं है लेकिन वह मा घर में है इसलिए बारवारा कहेगा तो तुम कौन होता है मेरी ते बेकी चिंता करने वाले मैं हूँ और इसलिए ववस्था ऐसी है कि जो परिवार में ही समलनी चाहिए सरकारों ने तो जरावी उसमें टांग नहीं एडानी चाहिए कि आपी लोगोंने बैठ करके इसी काउंसिल जैसी ववस्था के मात्यम से सीनियर लोगों के अनुभाव के मात्यम से और समाज का सरवग्राई ही देख करके हम इन अवस्थाओं को विख्षित कैसे करेगे यह बात कठीन है कि अपनों के बीच में किसी की अलोजना कैसे करें कोई बाहर वाला कर ले तो हम रिपोर्ट करने के लिए तैयार है लिकिन हम बैठ के क्या करें और इसलिए यह कठीन काम होता है आत्मा वलोकन बहुत कठीन काम होता है कि मुझे बराबर यहाँ तो में दिननी में रहता था मैं मेरी पार्टी के संगठन का काम करता था उन दिनों में कंधार की घटना हुई थी और कंधार की घटना हुई विमान है जैक हुआ और हमारे देश में इलक्ट्रोनिक मेडिया उस समय अभी शुरुवाती दोर पे था तो एक दम कभी कोई दोस नहीं था कि कोई कैसे हो गया लेकिन वो शुरुवाती दोर एक प्रकार से था लेकिन उसमें जो परिवार के लोग जहाज में फसे थे उनकी खबरें वो परिवार लोग जुरुश निकाल रहे थे सरकार के खिलाब नारे लगाते थे और बस उनको छुड़वा दो और जैसे यहां गुस्सा बढ़ता था वहां अतंगवादियों का हसला बुलंद होता था अच्छा जा हिंदुस्तान का हाल ऐसा है कि अब तो जो चाहे वो करवा सकते हैं लेकिन यह घटला चलती रही लेकिन मेरी जानकारी है बाद में मेडिया के सभी लीडर लोग बैठे थे सभी प्रमुख लोग बैठे थे इन हाउस बैठे और प्रेस कांसिल साहिद उसमें न नोच लिए थे मैं मानता हूँ छोटी गटना नहीं है बहुत लोगों को यह तो यान है कि ऐसा है रिपोर्टिंग हुआ था लेकिन बहुत कम लोगों को पता है कि खुद मेडिया के लोगों ने मिल करके अपने खुद के बाल नोचे थे और हमने क्या गलती की क्यों की कैसे नुकसान हुआ हम कैसे बह गए और सबने मिल करके कुछ नौम्स पानन करना चाहिए इसकी काफी चर्चा की थे तरह रून जी यहां बैठे हैं जाए उनको पता होगा कि इस समय उनकी भी शवाद हो नहीं थे और उन्होंने कुछ नौम्स थे कि मैं समझता हूँ यह बहुत जब मुंबई की घटना करी उसमें बैठे उसका रेफरेंस भी आया अफगानिस्तान वाली घटना का लेकिन इतने अलग-अलग भ्यूज हो गए कि वो न आत्मंद रिक्षन कर पाएं इसलिए नहीं को करना नहीं चाहते थे बैठे तो करने कि खुदी बैठे लेकिन बात अधूरी छुट गई है दो है लेकिन जब तक इस प्रकार की संवेधन मान सिकता की करें अधार हे मेडिया में है मैं मानता हूं घृते件 हमसे होती है तक अब सी कि ऊसलिए ह empresa इस पार मेडिया का मुल्यानकन करना उचित नहीं नहीं होगा। लेकिन ये खुशी की बात है उसमें एक भौती मैच्चोड जिम्मेवार वर्ग है जो चाहता है कि इसको हमें बैठ करके बुराईयों से कैसे बचाएं कमियों से कैसे बचाएं और अधुप ताकत वर कैसे बनाएं यह अपने आप में इस जगत के लिए एक उम्दा प्रयास ह मैं ऐसा मैं मानता हूँ और यह निरंतर चलते रहना चाहिए लेकिन बाहर के नियंत्रणों से बाहर के नियमों से इस्थिति नहीं बढ़तेगी जब देश में इमर्जन्सी आई पर इस काउंसिल को ही खतम कर दिया गया था यह मुलभूत बात को ही खतम कर दिया गया था औ सुनर जन्म हुआ और उसमय मीडिया के प्रती बड़ी उदरता का माहूल था जब फिर से काम हुआ था इसका रूप उसमें से निर्मान हुआ लेकिन अब तक वह वैसा ही चल रहा है यह प्रेस कांसिल के साथ जुड़े हुए लोगों का प्रेस से जुड़े हुए लोगों हो सकते हैं कि हम समयानू कुल परीवरतन लाने के लिए वह किया क्र सकते हैं सरकार को भी एक तो होता है कि डेली हमारा जो प्षेतर है वहां के द्वारा हम सरकार को जो कहना है कहते हैं लेकिन उसके अवा भी एक वबस्ता हो सकती है क्या कि जिसमें सरकार की जानकारियों का अभाव इसके कारण समस्या कैसे पैदा होती है सरकार को जानकारिया देने के तरीके अगर 30 साल पुराने होंगे तो कैसे काम चलेगा लेकिन सरकार में ये बड़ाव लाने के लिए भी सरकार की इसकारेशली में बड़ाव लाने के लिए भी प्रेस काउंसिल के सीनियर लोग मदद कर सकते हैं जानकारिया देने के तरीके कैसे बढ़ने हम लोग और यह सब सरकारों की जिम्मेवारी है यह ठीक है पत्रकारिता का एक अनिवार यह सा यह भी है कि जो दिखता है जो सुनाई देता है उसके सिवाय भी कुछ खोजना और इ इसको इंकार ने किया जा सकता लेकिन कम से कम जो सुनाई दे जो दिखाई दे वह भी कुछ गंग से दिखाई दे और समय पर सुनाई दे यह जिम्मेवारी प्रमुक्त है सरकार में बैठे हुए लोगों की है लेकिन यह मैं देख रहा हूं कि इस कॉम्मिनिकेशन गैप को क ठीक है कि उसको 10% जनकारी चाहिए 90 तो फिर वो अपना कहीं से पहुंच जाएगा ले आएगा उसको सिर्फ पता चनलच अच्छा यह हो रहा है तो बागे पहुंच जाएगा उसकी सिकायत उस पहले वाले 10% की है लेकिन दुर्भागी यह भी है फिर सरकारों में भी सिलेक कि लीकेज का शौफ हो जाता है दो अच्छे प्रिया लगते हैं जारा सरकार की वाई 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 उसको जारा खाबर देता हूं यह ऐसी सरकार की भी बुराहियां कमियां यह कहीं कहीं नॉन सीरियस एटिटू यह भी बढ़लाव की ज़रुवत मांगता है प्रेस काउंसिल में ऐसी बेगर कुछ चर्चाय होती है और सरकार के सामने तखा जाए सरकार कर पाए नेग्या पाए वो मैं नहीं कह सकता हूं लेकिन कम सब्सक्राइब यह भी तो होना चाहिए आप हम मेडिया वालों को सुबह उड़ते ही आप लोगों की शिकायत रहती है तो हमारी शिका जनता को मिलना चाहिए उसका लाब किसी पार्टी इन पावर को या पर्सन इन पावर को नहीं मिलना चाहिए जो भी बेनिफिट है वह जनता को जाना चाहिए जो भी बेनिफिट है वह भविश को जाना चाहिए उजवल भविश के लिए नीव डालने के लिए होना चाहिए यह अगर हम कर पाते हैं तो ऐसे institutions ऐसे अवसर बहुत काम आते हैं और उसे अवसरों का हमने उप्योग करना चाहिए इन दिनों खास कर से प्रेश के मेडिया के छेतर से जुड़े हुए लोगों और पिछले दिनों जो हत्या की खबरे आई यह दर्दनाख है किसी भी वेक्ति की हत्या दर्दनाख हैं लेकिन मीडिया वाले की हत्या इसलिए हो कि वो सत्य उजागर करने की कोशिश करता था तब वो जराव अथी गंभीर बन जाती है अथी चिंता जड़क बन जाती है जब हम मुख्यमंत्रियों की एक मीटिंग मिली थी तब भी मैंने आगरे से इस विशे को रखा था कि हमने सिरफ हम आजादी के पक्षकार हैं हम सोतंतर रगार के पक्षकार हैं ये हमारे सिर्धानतों को हम कहते रहे से इनप नहीं है हम सरकारों का दाइत्व बनता है कि ऐसे लोगों के साथ जो भी गलत आचरण होता है उनको न्याय मिलना चाहिए उनकी सुरक्षा की चिंता होनी चाहिए और ये सरकारों की प्राइवरिटी के लिस्ट पर होनी चाहिए वरना सत्य को दबाने का ये दूसरा अति भहंकर तरीका है एकांग बार कोई घुसे में आकर के किसी मीदिया की अलोच ना कर दें तो वह वानी स्वतंत्र का नेगेटिव हिस्था मान करके चलो सब लोग माप कर देंगे लेकिन हाथ उठाले कोई शरीप ये वार करते हैं ये तो सबसे बड़ा कुरूर जुल्म है स्वतंत्रता के उपर और इसलिए सरकारों को भी इस विशे में उतना ही सम्मेदन सिल होना उसकी प्राइवरिटिज को लेगा जो बहुत आवश्यक है जो खुशी की बात है का आज हमारे अडोस-प्रणोस के देशों के महनुभाव भी हमारे बीच में हैं क्योंकि एक प्रकार के हम आज बृत्त जगत उसका प्रभाव की कुछ सीमाई नहीं रही है बहुत तेजी से ट्राविल कर रही है को वणिटेड एफर्स जितना होता है उतना प्रकार होता है है नेपाल बहुखक की खबरों ने कि पूरे हिंदुस्तान को नेपाल के लिए दोडने के लिए प्रेदी दिया था लेकि किसी और के देश की खबर है चलो है खबर ऐसा ही रहा होता तो शायद हिंदुस्तान में जितनी तेजी से नेपाल को मदद पहुंचने का हुआ वो शायद समाज पूरा नहीं हिलता कि वो पता ही नहीं चलता लेकिन जैसी नेपाल की खबरे आई और हिंदुस्तान के मिडिया ने नेपाल के लोगों की तकलीप की बाद हंदुस्तान के लोगों को पहुंचा ही है और सारे देश में नेपाल के लिए कुछ करना चीज का माहोल बना मानूता के बहुत बड़ा काम हुआ तो ये आज हमारी सीमा ये रही नहीं है इस प्रकार से हमें एक दूसरे को पूरत बने एक दूसरी की मदद करें इससे भी एक पूरे इस भूभाग में कि एक सहीयोग का माहोल इस प्रकार से मिलन से कुछ वेरिफाइक करना है तो बड़ी आसानी से वेरिफाइक हो जाता है कभी कब अबबर हर कि प्रतिनी दीद है कोशिश करता हूं लेकिन आवशक है कि इस प्रकार का हमारा कोडिनेशन जीतना बड़े और खास करके हमारे पड़ोष के देशों के साथ हमारा उत्रता का था बहुत अधीक है सुक्दुख्य हमारे साथ ही हैं उन सब के लिए हम जितना जोड़ करके चलेंगे तो हो सकता है कि पूरे भुबा के लिए और विश्व में में एक सकानात्मक्छभी बनाने में यह हमें काम आ सकता है एक कंदुरस परधा समाज जीवन में बहुत आवश्चक हो गई है और हेल्थी कॉंपेटिशन को कि कटलिक एजन्ट के रुप में मिडिया बहुत बड़ी सेवा कर सकता है इन दिनों आपने देखा होगा इंडिया टुड़े ने बहुत पहले शुरू किया था राज्यों के बीच वो रेटिंग करते थे पिकॉन राज्य किसमें क्या परफॉम बनने लगा कि चलिए हम भी कुछ इन चार चीजों में पीछे हैं हम आगे बढ़े हम करें एक सता स्रकारात में कॉंटिबिशन रहा इसने एक हिल्दी कॉंपेटिशन का वाताउन बनाया इन दिनों मिडिया के द्वारा जो कि उनके शेत्र का विश्य नहीं है सफाई को ले करके लोकों को संववानित करना सभाई को लेकर के जुरी बना करके इलाके में जाना इ beggillar करा हूँ सरकार के द्वारा नहीं हो रहा है कि मैं समझता हूं यह जो माहुल शुरू हुआ यह भारत को नई ताकत दे सकता है जिसमें एक competitive nature create हो रहा है healthy competition का nature create हो रहा है जो अच्छा उस राज्य ने किया हम यह करेंगे उस शहर ने किया हम यह करेंगे यह एक सखारात्मा बाहुल बन रहा है सबस्टता के अभियान में तो जुरूर इसने बहुत बड़ा contribution किया है लेकिन हमारे समाज जीवन में अच्छाईयों की कोई कमी नहीं है और मैं पहले भी कहा हूँ और आलोचलना के रूप में नहीं कहा है जीवन की सचाई के रूप में कहा है कि जो टीवी के परदे पर दिखता है वो ही देश ऐसा नहीं इसकी सिवाइपी देश बहुत बड़ा जो अख़बार के पन्नों में चमकते हैं वही नेता ऐसा नहीं है जो कभी नाम अख़बार में नहीं चपा वो भी समाज जीवन में बहुत उत्तम नेतुरतों करने वाले लोग होते हैं और इसलिए इन शक्तियों को भार लाना भारत जैसे देश में ऐसे एक competitive सकारात्मक बाता बरा उसको अगर हम बल देंगे तो समाज को भी लगता है यार हम अच्छा करेंगे हम भी अच्छा करेंगे मुझे भी स्वास है कि आज का ये दिवस हम सब के लिए आत्मचिंतन के साथ और अधिक्ष श्रक्त बनने के लिए काम आए मानुविय मुल्यों की रक्षा करने के लिए काम आए भारत की भावी पीड़ी के लिए हम ऐसी दिव को मजबूत करते चले जाएं जो भावी पीड़ी को मानुविय मुल्यों की सुरक्षा के लिए सहज अनुभूति करा सके इसके लिए आज के अउसर पर फिर एक बार इस खेत्र को समर्पित सभी माहनुभाओं को बहुत बहुत अभिनादन करता हूं दन्यवा करता हूं